हेलो फ्रेंस आप सभी का हमारे यूटूब चैनल वर्किंग तॉट्स में स्वागत है आज इस वीडियो में रिजनी के कुछ इंपोर्टेंट क्वेस्टन को करने वाले है क्वेस्टन में कह रहा है कि यदि 15 अगर्स 2003 को सुक्रवार था तब 15 अगस 2005 को कौन सा दिन होगा तो याद रखना है कि जैसे दिया गया है कि 15 अगस 2003 को कौन सा वार था सुक्रवार था खीक है तो जब भी मेरा डेट हो या मन्त हो अगर दोनों में सेम रहे और year का डिफरेंस रहे तो कैसे बनाना है कि जैसे 15 अगस्ट 2003 दिया और पूछ कितना कर रहा है 15 अगस्ट 2000 15 का पूछ रहा है तो difference निकाल लेंगे difference कितना 12 years का हो गया 12 साल का 12 साल में अब कितना leap year है और कितना शारन year है कैसे निकालेंगे 12 को just 4 से divide देंगे तो कितना हो गया 3 हो गया 4 तिया 12 ठीक है 4 तिया 12 इसका मतलब क्या हो गया कि 3 मेरा क्या हो गया leap year हो गया और 9 क्या हो गया general year हो गया ठीक है अब जब 3 leap year हो गया ठीक है 3 क्या हो गया leap year हो गया और 9 क्या हो गया general year हो गया तो यार रखना है कि Leap Year में कितना सेस बसता है 2 सेस बसता है तो इसको 2 से गुना कर देंगे 2 सेस बसता मतलब 2 odd day होता है Leap Year में 2 odd day होता है इसलिए इसको 2 से गुना कर देंगे और General Year में जो होता है 1 odd day होता है तो इसको 9 से गुना कर देंगे तो कितना हो गया 6 हो गया ठीक है 3 दुना 6 और 9 एकम 9 तो टोटल कितना हो गया 9 फ्लस 6 कितना हो गया 15 हो गया 9 फ्लस 6 हो गया कितना 15 हो गया अब 15 को क्या करेंगे हम 7 से डिवाइट देंगे 7 से जब डिवाइट दिये तो कितना ओड़े हो गया एक और डे हो गया, साथ दुना चौदा और रिमेनिंग हो गया एक ठीक है, अब इस one को क्या करेंगे, कि ये जो सुक्रवार है इसमें प्लस कर देंगे one, यानि कितना आ गया, सनिवार इसका मतलब क्या हो गया, कि 15 अगरस 2015 को कौन सा दिन होगा, सनिवार होगा question है, कि 6 है, 4 है, 10 है, 8 है, तो इन 4 का use करके हमको बीच वाला नमबर लाना है, क्योंकि बड़ा नमबर तो बीच वाला है तो अगर 4 को हम add करेंगे, तो इतना बड़ा नमबर नहीं आएगा, ठीक है, तो हो सकता है क्या ही तो दो प्यार करके नमबर लेना होगा, तो जैसे यहाँ पर last में क्या है, चार है, और 6 x 4 कर देते हैं, क्या हो जाता है, 24, और यहाँ 8 x 10 कर दिए तो कितना हो गया, 80 हो गया, इन दोनों का add कर दिए तो कितना हो गया, 104 हो गया, उसी तरह इसको check करते है, 7 x 8 कितना है, 56 है, और 9 x 11 कितना हो गया 99 हो गया तो यहां कितना addition 155 हो गया यहां इन दोनों का जूड़ तो same जो है इसको करेंगे तो कैसे करेंगे 19 x 8 कितना हो जाएगा 152 और 5 x 14 कितना हो गया 70 हो गया तो इन दोनों का add करने पर कितना हो गया sorry यहां जो है कितना है 9 into 8 है यहां कितना हो जाएगा 72 हो जाएगा ठीक है यहां 19 नहीं है यहां 9 into 8 है 72 हो गया और यह क्या हो गया 70 हो गया यहांनि 142 142 यहां पर आंसर होगा 142 ठीक है 142 is the correct answer option number D is the correct answer यह जो है missing number है तो question mark के जगह में क्या होगा हमको यह बतलाना है तो यहां पर देखे हम देखके पता लग रहा है कि यह जो है कितना है 2 गुना है ठीक है और यहां भी क्या है 2 गुना है फिर यहां का 2 गुना है यहां देखते हैं तो कितना हो गया 3 गुना हो गया ठीक है आगे नहीं पता यहां देखते हैं चार गुना है यहां भी चार गुना है और यहां भी क्या है फोर टाइमस है तो यह जो है इस सीरीज अगर इस रो की बात करें तो यह जो गुना फिर यहां पर सभी में चार गुना है तो यहां भी क्या हो जाएगा ती गुना हो जा तो यह जो triangle दिया है, इसमें हम कैसे त्रिभुजोंक संख्या ज्याद कर सकते हैं, अगर हम इसको देखे हैं, तो यह बीच वाला जो safe है, कुछ इस तरोगा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो इसमें त्रिभुजोंक संख्या कितना होगा, इसमें numbering कर देंगा, 1, 2, 3, 4, और मैक्सिमूम नंबर इसमें कितना है चार चार को हम जर्स दोगुना कर देंगे आठ तो इसमें टोटल नंबर और ट्रेंगल कितना हो जाएगा आठ यहां भी इसी टाइप का सेफ है आठ एक ये बड़ा वाला एक और एक ये वाला पूरा उपर तक ठीक है अब क्या हो गया इसमें देख लेते हैं ये वाला कितना होगा यहां पर एक त्रिबूज है और एक सिर्स से बेस पर लम डाला हुआ है तो इस टाइप के ट्रेंगल में कितना होता है तीन होता है तो इधर भी तीन और इस साइड भी ऐसे है और इधर भी कितना हो गया तीन हो गया तीन प्लस तीन ठीक है एक ट्रेंगल जो है यह भी है और यहां से क्या डाला गया है लम डाला गया है पेस पर तो यहां पर भी कितना होना चाहिए तीन होना चाहिए लेकिन हम यहां कितना लेंगे दो लेंगे क्योंकि इस ट्रैंगल में जो है ये वाला count हो चुका है तो plus टू और इधर भी जो है ये एक triangle है और ये जो है कितना है सिर्ज से यहां से lambda लग गया है ठीक है तो इसमें भी तीन ना लेके नो लेंगे क्योंकि इसमें जो है एक count कर चुके हैं एक जो है मेरे triangle ये वाला होगा ठीक है और एक triangle क्या होगा ये बड़ा वाला होगा और एक triangle जो है ये बड़ा वाला होगा तो कितना हो गया total तीन triangle extra हो गया एक triangle ये वाला हो गया एक triangle मेरा ये वाला हो गया तो कितना हो गया दो ठीक है अब क्या है एक triangle जो है मेरा ये वाला हो गया एक triangle ये वाला हो गया और एक triangle क्या हो गया ये वाला हो गया ठीक है प्लस दो तो total number of triangle कितना हो गया देख लेते हैं 8 प्लस एक 9, 10 और 6, 16, 4, 16, 20, 20 और 7, 20 और 7 कितना हो गया, 27, तो इस आकिर्टी में कितने number of triangles है, 27 triangles है, option number 6 is the correct answer, तो question में कह रहा है कि एक लड़के को कागज पर 7 रेखा है, पर तेक रेखा, पहली रेखा की 2 गुनी है, यानि कि क्या हो गया, कि पहले रेखा कितना हो गया, 2 हो गया, तो 7 रेखा है, और पहले रेखा का 2 हो गया, और सभी रेखा जो है, पहले रेखा का 2 हो गया, यानि दू होना 128 हो गया यहीं सातवा रेखा कितना हो गया 128 सेंटिमीटर का हो गया ठीक है आप इसको अगर 100 ट्रिक से बनाना है काफी अगर लंबा रेखा के बारे में पूछ दिया 120 रेखा है तो न के जगह में क्या है सेवन टम निकालना है है तो एक जगह में क्या है यह फिस नम्बर यानी कि तू दे देंगे ठिक है और फिर उसके बाद क्या रिखा मत्लब नहीं कैसे कि जैसे दो गुना है तो यहां देखते हैं अगर हम पहला बार देंगे तो 2 ही आएगा 8 को जो 4 से डिवाइड देंगे तो 2 आएगा तो जो रेश्यो है दोनों के बीच में क्या है कितना का मल्टिपल है वो हो गया 2 का मुल्टिपल है आर जो है आर का वैलू 2 हो जाएगा तो आर के जयंमें टू दे दिए और एं के जयंमें कितना है 7 माइनस वन हो गया 6 यानई ये कितना हो गया यह 2 गुना 64 यानि कितना हो जाएगा 128 ऐसे भी 안 ситу तो इसमें मतलब कहने कि यहां पर दो डाइस दिया गया है ठीक है डाइस दिया गया है यानि कि पासा इस दोनों डाइस में जो है क्या है यह ग्रे है ब्राउन है ब्लू है रेड है ब्लू है ग्रीन है तो दोनों डाइस में हमको पता लगाना है कि नारंगी के विपरित कौन सा रंग है तो इसमें काम करना है कि पहले हमको common डूंडना है तो कौन सा जो है common है यानि कि दोनों में एक term होगा जो दोनों में होगा एक ही term होगा तो इन दोनों अगर देख लें तो इधर क्या है blue है और यहां क्या है blue है इन दोनों में क्या ब्लू common है बाद बागी कोई भी color common नहीं है तो इस तरह के problem में क्या करते हैं कि जब भी दो dice में एक term common हो जाए तो क्या करते हैं कि उसके घड़ी के दिशा में चलना सुरू करते हैं ठीक है जैसे यहाँ पर क्या है blue है और blue से क्या है यह हम इसमें घड़ी के दिशा में चलना स्टार्ट करेंगे तो blue से हम क्या जाएंगे इसमें पहले वाले dice में gray जाएंगे और gray से कौन सा color जाएंगे इधर फिर जाएंगे ब्राउन जाएंगे ब्राउन चले गए ठीक है इसमें इसी तरह blue से क्या आएंगे अगर clockwise चलेंगे घड़ी के दिशा में चलेंगे तो इधर आएंगे फिर इधर से इधर जाएंगे यानि फिर blue टू यहाँ पर क्या जाएंगे ग्रीन जाएंगे और green से खा जाएंगे रेट जाएंगे ठीक है यहाँ पर तो orange का यह दिया है नहीं किया है तो जो बच गया वो क्या हो गया बुलू का opposite होगा ठीक है औरेंज तो blue का opposite कौन सा हो जाएगा औरेंज हो जाएगा यानि औरेंज का opposite क्या हो गया बुलू हो गया बुलू मतलब नीला option number 2 is the correct answer